नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे होम्योपैथी के एक एनर्जी ड्रॉप के बारे में। दोस्तों अगर आपको भी बहुत जल्दी थकान आती हो, चाहे आप ऑफिस गोइंग हो या आप हाउस वाइफ हो, मेल हो, फीमेल हो, आ, कोई भी हो, अगर आप बहुत जल्दी थक जाते हो, आपको शरीर में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी लगती हो, आपको कोई काम करने की इच्छा ना होती हो, नींद बहुत ख़राब हो गई हो, स्ट्रेस या गुस्सा, चिड़चिड़ाहट, ये सारी परेशानी रहती हो, तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी होम्योपैथिक कुछ ऐसे ड्रॉप जिसको कंबाइन करके अगर आप लेते हैं तो आपकी वीकनेस रिलेटेड हर परेशानी को ये बहुत हद तक ख़त्म कर देगा और आप दिन भर बहुत ही चुस्त और एक्टिव फील करेंगे। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इनके कारणों के बारे में कि किन कारणों की वजह से हम लो फील कर सकते हैं या हमारे शरीर में हमको लो energy लगती है। सबसे मुख्य कारण होता है हमारे डाइट का आ, सही ना होना। अगर हम प्रॉपर न्यूट्रिटिव डाइट नहीं लेते हैं तो हमारे शरीर में जो energy है वो हमें कम महसूस होती है। आपके जो प्रॉपर न्यूट्रिटिव डाइट है उसमें आपके अच्छे से वेजिटेबल्स होनी चाहिए, होल ग्रेन्स होने चाहिए, प्रोटीन होने चाहिए, ये सभी कंबाइंड होकर हमें energy प्रोवाइड करते हैं। इसी के अपोजिट अगर हम इन सबका सेवन नहीं करते हैं तो धीरे धीरे हमारी बॉडी न्यूट्रिशनली डिफिशिएंट होके हमें इस तरह के लक्षण देने लगती है, जिससे हम बहुत ज़्यादा लिथार्जी, बहुत ज़्यादा वीक महसूस करते हैं। नेक्स्ट जो कॉज है दोस्तों वो है कि शरीर की फिजिकल एक्टिविटी का बहुत कम होना। दोस्तों बहुत बार आपने देखा होगा कि अगर आप एक्सरसाइज योगा करते हैं तो आप बहुत ज़्यादा energy फील करते हैं, अपनी बॉडी में आपको बहुत स्ट्रेंथ सी फील होती है। इसके पीछे का कारण क्या है कि एक्सरसाइज के वजह से हमारे बॉडी में जो एड्रेनलिन का सिक्रीशन है वो अच्छा रहता है, हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा हैप्पी और हेल्दी फील करती है। इसी के अलावा अगर हम एक्सरसाइज नहीं करती हैं तो धीरे धीरे करके हमारी मसल्स कमज़ोर होने लगती हैं, हमको बहुत ज़्यादा लिथार्जी और कमज़ोर कमज़ोरी महसूस होने लगती है। नेक्स्ट जो कॉज हो सकता है दोस्तों वो है कि आप ऐसे कोई मेडिकेशंस पे हो, जैसे डिप्रेशन की मेडिसिन्स हैं, या फिर आप बहुत ज़्यादा लंबे समय से स्ट्रेस में चल रहे हो, उन सब की वजह से भी आपको डलनेस, बहुत ज़्यादा ड्राउजीनेस और बहुत ज़्यादा लिथार्जीनेस लग सकता है। इसके अलावा आपकी नींद का सही से ना होना, स्लीप एपनिया के केस में कि स्लीप एपनिया है कि आप सोते हैं तो आपको सांस फूलने लगती है, आपकी नींद डिस्टर्ब रहती है, तो नेक्स्ट डे आप इस तरह के लक्षणों से ग्रसित देखे जा सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी मेडिसिन हैं जिनके वजह से भी आपको यू नो डलनेस सी फील हो सकती है। थायराइड डिसफंक्शनिंग के वजह से भी आपको इस तरह के लक्षण देखने को मिल सकते हैं। डायबिटीज़ के केस में भी आपको बहुत ज़्यादा डलनेस और वीकनेस फील हो सकती है। तो ये कुछ ऐसे बेसिक कारण हैं जिनके वजह से आपको लिथार्जीनेस यानी कि वीकनेस सी महसूस हो सकती है। अब हम लक्षणों की अगर हम बात करें तो क्या बेसिक लक्षण मिलेंगे? एज यूजुअल जो लक्षण है कि आपको बहुत दिन भर बहुत स्लीपी सा लगना, किसी भी कार्य को करने का मन ना करना, बहुत ज़्यादा डल सा फील करना, लैक ऑफ कंसंट्रेशन लगना, आप किसी चीज़ को अगर लर्न करने की कोशिश कर रहे हैं तो वो लर्न नहीं होना, बहुत ही लो फील करना, बहुत ज़्यादा डिप्रेस फील करना, इस तरह के लक्षण आपको देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आप भी इस तरह के सिम्टम्स से ग्रसित हैं तो आप इस होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन को प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा आपको अपने न्यूट्रिटिव पार्ट पे अच्छे से काम करें, आप थोड़ा सा व्यायाम एक्सरसाइज करें, जिससे आपकी जो कंडीशन है बहुत जल्दी ओवरकम हो जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों उन मदर टिंचर्स कॉम्बिनेशन की। चार मदर टिंचर्स आपको खरीद के लाने हैं, किसी भी ब्रांड के ले सकते हैं, एस बी ए, शॉबे, रेकवेक, बैक्सन, कोई भी अच्छे ब्रांड्स को लें, सील पैक दवाओं को लेके आएँ। इन चारों के नाम है। सबसे पहला है दोस्तों अश्वगंधा। अश्वगंधा दोस्तों आप जानते हैं कि ये एक बहुत ही अच्छा रोल प्ले करता है। बहुत ही मिसकंसेप्ट है लोगों का कि अश्वगंधा सिर्फ मेल के लिए पर बहुत अच्छा काम करता है। मेल्स पे डेफिनेटली बहुत अच्छा काम करता है, उनके शरीर में टेस्टोस्टेरोन लेवल को अच्छा करता है, जो एक प्राइमरी सेक्स और सेक्स हार्मोन है मेल का, आ, उनके ऊपर बहुत अच्छा काम करता है। लेकिन ये सिमिलरली फीमेल्स के ऊपर भी बहुत अच्छा काम करता है। फीमेल में स्पेशली जो मेंटल डलनेस है, बहुत ज़्यादा फटीग लगने की जो टेंडेंसी है, जो अश्वगंधा है बहुत ही अच्छा रोल प्ले करता है उन सबको कम करने में। दूसरा मदर टिंचर है दोस्तों ginseng. Ginseng mother tincture, ginseng आप सभी जानते हैं हमारे मेंटल डिसऑर्डर्स पे या मानसिक रूप से परेशानी के ऊपर बहुत अच्छा काम करता है। अगर आप बहुत ज़्यादा लंबे समय से स्ट्रेस में रह रहे हैं, डिप्रेशन में रह रहे हैं, जिसके वजह से आपको बहुत ज़्यादा डलनेस लगती है, बहुत लो फील करते हैं, आपका कंसंट्रेशन बहुत पुअर रहता है, तो इस केस में भी जिनसेंग बहुत अच्छी काम करती है। आपको दूसरी जिनसेंग मेडिसिन को एड ऑन करना है। तीसरी मेडिसिन है दोस्तों अवीना सटाइवा। एंड वीना सटाइवा दोस्तों हमारे फिजिकल और मेंटल दोनों ही हेल्थ के ऊपर बहुत अच्छी काम करती है। हमारे physical exhaustion and mental exhaustion को कवर करने में, हमारे you know dullness को कम करने में अवीना सटाइवा एक बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती है। चौथी मेडिसिन है जिंको बिलोबा। दोस्तों जिंको बिलोबा भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मदर टिंचर है जो हमारे मेंटल इश्यूज पे एंड फिजिकल इश्यूज पे बहुत अच्छी काम करती है। अगर आप बहुत डल फील करते हैं, बहुत ही वीकनेस आपको बॉडी के अंदर महसूस होती है, तो आप इस जिंको बिलोबा का सेवन करें, ये बहुत हेल्पफुल होने वाली है आपके लिए। अब आपको क्या करना है, एक खाली बॉटल लेनी है, लगभग हंड्रेड एम एल की एक खाली बॉटल ले लें और इन चारों मदर टिंचर्स को उनमें आप लगभग बीस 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 एम एल डाल के लगभग एक ही एम एल का आप प्रिपेयर कर लें और ट्वेंटी एम एल उसमें खाली छोड़ दें, ताकि जब आप उसको अच्छे से मिक्स कर रहे हैं तो ये दवा अच्छे से मिक्स हो जाए। इस बॉटल के ऊपर एक ड्रॉपर ज़रूर लगा होना चाहिए। आप किसी भी होम्योपैथिक शॉप से अगर मांगेंगे तो डेफिनेटली वहाँ पे अवेलेबल हो सकती है, या कहीं से भी आप एक स्टेरिलाइज्ड बॉटल को आप लें जिसपे ऊपर एक ड्रॉपर लगा हो। इनको चारों दवाओं को अच्छे से मिक्स करके आप 20 बूंद इसकी एक चौथाई कप पानी में डाल के दिन में सुबह दोपहर शाम लेना प्रयोग करना शुरू करें। खाना खाने के या तो आधी घंटे पहले ले सकते हैं या आधी घंटे बाद आप इसका सेवन करना शुरू करें। आपको कुछ ही दिन में अपने अंदर बहुत ही ज़्यादा ड्रास्टिक चेंजेस देखने को मिलेंगे। आप पहले से बहुत ज़्यादा मतलब एनर्जेटिक, बहुत ज़्यादा हेल्दी, बहुत ज़्यादा you know कंसंट्रेटेड, बहुत ज़्यादा हाई फीलिंग वाले फील करेंगे। आपको बहुत अच्छा लगेगा इन दवाओं को लेने के बाद से। और आराम से आप इसको दो से तीन महीने प्रयोग करें, because as a tonic आप इसका यूज़ कर रहे हैं, आप बिल्कुल इसको प्रयोग कर सकते हैं।
और अपनी एनर्जी लेवल को बहुत हद तक अच्छा कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इसको परचेज करें, इसको लेना शुरू करें, डेफिनेटली आपको ये बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। आजकल ये परेशानी बहुत ज़्यादा देखने को मिलने लग गई है दोस्तों, यंग से लेकर ओल्ड एज सभी में ये परेशानी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, तो इसलिए आप शेयर करें ताकि हर लोग इससे बेनिफिट पा सकें। और अभी तक अगर आप मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.